नमस्कार फ्रेंड्स, मैं नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। हम स्टार्ट करने वाले हैं, ये अपना चल ही रहा है, आपको सबको पता है, वो चल रहा है ba 4th semester. कौन सा ba 4th semester पढ़ा रहे हैं, बाकी हमने सब कुछ पढ़ा रखा है, आप प्लेलिस्ट में आकर देख सकते हो, ठीक है। हम ba 4th semester देख रहे हैं जिसमें हम हिंदी पढ़ चुके हैं, MCQ थ्योरिकल दोनों, हम हिस्ट्री MCQ theoretical theoretical पढ़ चुके, हम जियोग्राफी पढ़ चुके, अब हम यहाँ पर आ चुके हैं एजुकेशन की ओर। तो शिक्षा शास्त्र का हम MCQ क्वेश्चन देख रहे हैं, क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी कि MCQ क्वेश्चन किया जाए, तो MCQ क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। तो आज मैं आपको, मैंने देखो वन यूनिट आपको करा दी, सेकंड यूनिट करा दी, आज मैं आपको थर्ड यूनिट और फोर्थ यूनिट कराने वाला हूँ, ठीक है। तो फटाफट सभी लोग आ जाएंगे, जुड़ेंगे अच्छी प्रकार से लास्ट तक, एक एक क्वेश्चन को बहुत बारीकी से देखते हुए चलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के लिए। यहाँ रखा है व्यक्तिक विभिन्नता का अर्थ क्या होता है। व्यक्तिक विभिन्नता जो होती है उसका अर्थ क्या होता है, मतलब ये सिंपल बात यह है कि शारीरिक और जो मेंटल एबिलिटी होती है उसमें जो भिन्नता पाई जाती है, ठीक है, उसे ही व्यक्तिक भिन्नता कहते हैं। तो बात करें व्यक्तिक भिन्नता का अर्थ है क्या है, किसी दो व्यक्तियों के शारीरिक भिन्नता बिल्कुल गलत, किसी दो व्यक्तियों में आयु का अंतर बिल्कुल गलत, किसी भी दो व्यक्तियों में शारीरिक, मानसिक एवं संवेदनात्मक ना होना, मतलब दोनों में अंतर होना, ठीक है, यही क्या कहलाएगी, व्यक्तिगत भिन्नता कहलाएगी, ठीक है। अगले बढ़ते हैं, यहां बात करते हैं व्यक्तिगत भिन्नता जानने का शिक्षा में महत्व क्या है। पहली बात यह है, वेरी इंपॉर्टेंट है कि व्यक्तिगत भिन्नता जानने का शिक्षा में महत्व है क्या। क्या ये यात्रा करने पर आधारित है, या पुस्तक खरीदने पर आधारित है, दंड देने पर आधारित है, या पाठ्यक्रम निर्धारित है। तो भाई ये हमारा पाठ्यक्रम है एक, ठीक है, तो इसका आंसर क्या रहेगा, पाठ्यक्रम पर निर्धारित ये हो जाता है, ठीक है। अगले बढ़ते हैं, मनोमिति किस विज्ञान की शाखा है। जो मनोमिति है वो किस विज्ञान की शाखा है। अब मनोमिति मेंटलिटी की बात हो रही है वो भी, तो किससे है, तो मनोविज्ञान से ही संबंधित होगी, ठीक है। अगले बात करते हैं, व्यक्तिगत भिन्नता का जनक माना जाता है। जो व्यक्तिगत भिन्नता है उसका जनक किसे मानते हैं, व्यक्तिगत भिन्नता, ठीक है, बताओ तो किसे मानते हैं, गाल्टन के लिए। किसको, गाल्टन के लिए व्यक्तिगत भिन्नता मानते हैं, ठीक है। ऐसे याद कर लो कि गाल क्या होता है, एक का बड़ा हो गया, एक का छोटा हो गया, दोनों भिन्नता देखने को मिल गई शारीरिक, ठीक है। तो ऐसे आप याद कर लोगे कि व्यक्तिगत भिन्नता का जनक माना जाता है किसके लिए, तो गाल्टन के लिए माना जाता है। अगली बात करते हैं, बालकों की विभिन्नताएं, प्रेरणा, बुद्धि, प्रवक्ता, वातावरण संबंधी उद्दीपकों की भिन्नता का परिमाण होती है, यह कथन किसका है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन देखा जाए तो एक बार दूसरा देखा जाए, ठीक है। बालकों की भिन्नताएं, प्रेरणा, बुद्धि, परिपक्वता, वातावरण संबंधी जो उद्दीपक होते हैं उनकी भिन्नता का परिमाण होती है, ये कथन किसका है, ये आपको यहाँ पर बताना है।
तो ये कहते हैं किसका है? गैरीसन का है। किसका है? गैरीसन। अब देखो कैसे याद करेंगे, यहां पर बालकों की भिन्नता, यहां पर बालकों की बात हुई, बच्चे, और यहां देखो सन, सन माने क्या होता है? सन माने सूर्य, ठीक है, सूर्य, सन माने सूर्य मान लो, सन माने बच्चा मान लो, ठीक है, ऐसे आप छोटा बच्चा, सूर्य को, सूरज नाम का कोई छोटा बच्चा होगा, ऐसे आप मान सकते हो इसके लिए, ठीक है। सन, सन माने वैसे भी तो छोटा बच्चा होता है, ठीक है, तो तब भी आप इसको लगा सकते हो, आराम से याद कर सकते हो। अगले बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, व्यक्तिक भिन्नता का प्रमुख आधार क्या है? जो व्यक्तिक भिन्नता है उसका प्रमुख आधार होता क्या है, ये बताना है। आर्थिक भिन्नता, सामाजिक भिन्नता, वंशानुक्रम या फिर बौद्धिक श्रेष्ठता। देखो व्यक्तिक भिन्नता, व्यक्तियों में, व्यक्तियों में भिन्नता किससे होती है भाई? अनुवांशिक होती है, ये जीन्स पर आधारित होती है, ठीक है। तो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। अगले बढ़ते हैं, याद रखो मनोवैज्ञानिक ई कैस्मर किस देश का रहने वाला था? तो ई कैस्मर जो है वो किस देश का रहने वाला था, ये आपको यहां पर बताना है। अरे भाई यहां पर मर, कोई मर गया बंदा, मर गया तो जला दिया जाएगा, तो जर्मनी, ऐसे याद हो जाएगा ये वाला, ठीक है। अगले बार तक हैं, व्यक्तिक भिन्नता की माप का प्रमुख परीक्षण है। व्यक्तिक भिन्नता की माप का प्रमुख परीक्षण क्या है? परीक्षण की बात कर रहा है तो वो कौन सा होगा? बुद्धि परीक्षण ही होगा। कौन सा? बुद्धि परीक्षण होगा। अगले बात करते हैं, व्यक्तिक भिन्नता की अवधारणा ने निम्नलिखित में से किस परीक्षण विधि को जन्म दिया? किस परीक्षण विधि को जन्म दिया था ये बताना है। व्यक्तिगत भिन्नता की अवधारणा ने निम्नलिखित में से किस शिक्षण विधि को जन्म दिया था? तो वह थी गाल्टन विधि। कौन सी? डाल्टन विधि को जन्म दिया था। आगे बात करेंगे, व्यक्तिगत भिन्नता का मूलाधार कहा गया है, तो व्यक्तिगत भिन्नता का मूल आधार किसे कहा गया है? व्यक्तियों में भिन्नता का मूल आधार क्या है? आपको के डीएनए, अनुवांशिकता है, ठीक है। आंसर क्या रहेगी? आंसर रहेगी ऑप्शन नंबर सी। अगले बात कर लेते हैं, व्यक्तिगत अति विशेष रूप से व्यक्ति की संरचनाओं, व्यवहार की विधियों, रुचियों, अभिवृद्धियों, क्षमताओं, योग्यताओं, अभिक्षमताओं के एकीकरण को कहते हैं। उपयुक्त कथन किसका है, ये आपको यहाँ पर बताना है। व्यक्तिगत अति विशेष रूप से व्यक्ति की संरचनाओं, व्यवहार की विधियों, रुचियों, अभिवृत्तियों, क्षमताओं, योग्यताओं, अभिक्षमताओं के एकीकरण को कहते हैं। उपयुक्त कथन किसका है? तो ये कथन है वो किसका है? मन का है। किसका? ये मन का कथन है, ठीक है। अगले बात कर लेते हैं, यहां देखेंगे डब्ल्यू एच सेल्डन। कौन? डब्ल्यू एच सेल्डन ने शरीर की विशेषताओं के आधार पर कितने प्रकार के व्यक्ति बनाए हैं? तो डब्ल्यू एच सेल्डन ने शरीर की विशेषताओं के आधार पर कितने प्रकार के व्यक्तियों के बारे में बताया है? तो यहाँ पर डब्ल्यू एच, एच में हम चार देख रहे हैं, चार से हम निकाल लेंगे चार, तो कितने प्रकार के? चार प्रकार के बनाए हैं। तो ऐसे इसको याद कर लेंगे आप, ठीक है। अगले बात कर लेते हैं, यहां बात करते हैं व्यक्तिगत भिन्नता का कारण नहीं है। व्यक्तिगत भिन्नता का कारण कौन सा नहीं है, ये बताना है।
यौन भेद बिल्कुल होगा भाई, जाति भी हो सकती है, वातावरण भी हो सकता है, मगर जनसंख्या वृद्धि में कोई व्यक्तिगत भिन्नता नहीं है, ठीक है, तो यही हमारा कोई कारण नहीं होगा। अगले बात करते हैं, व्यक्तिगत भेदों के लिए पर्यावरण को ही सर्वोसर्वा मानने वाला मनोवैज्ञानिक है। व्यक्तिगत भेदों के लिए पर्यावरण को ही सर्वोसर्वा मानने वाला वैज्ञानिक कौन है? पर्यावरण को ही सर्वोसर्वा मान रहा है और पर्यावरण की आप लोगों ने क्या लगा रखी है? बाट। तो क्या रहेगा? वाटसन आपका हो जाएगा, ठीक है। अगली बात कर लेते हैं, व्यक्तिगत भिन्नता के मापन को प्रमुख क्षेत्र कौन सा है? व्यक्तिगत भिन्नता के मापन का प्रमुख क्षेत्र कौन सा है? शारीरिक क्षेत्र बिल्कुल है, मानसिक क्षेत्र भी है, संवेगात्मक क्षेत्र भी है, उपयुक्त सभी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर रहेगा आपका, ठीक है। अगली बात कर लेते हैं, किसने व्यक्तिगत भिन्नता के वैज्ञानिक अध्ययन की शुरुआत की? किसने व्यक्तिगत भिन्नता के वैज्ञानिक अध्ययन की शुरुआत की? तो किसने की थी? गॉल्टन ने की थी। किसने? गॉल्टन ने, ठीक है। अगले बात कर लें, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा व्यक्तिगत भिन्नता का कारण है? निम्न में से कौन सा व्यक्तिगत भिन्नता का कारण है? तो अभी हमने बहुत बार इसके बारे में देखा है, अनुवांशिकता भी है, परिपक्वता भी है और पर्यावरण। परिपक्वता मतलब जब आप छोटे होगे, बड़े होते रहोगे तो आपकी जो स्ट्रक्चर है वो बदलता रहेगा, है ना, आपका शरीर का स्ट्रक्चर बदलता रहेगा, पर्यावरण का भी प्रभाव पड़ेगा। तो आंसर क्या रहेगा? उपरोक्त सभी आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगले बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तित्व भिन्नता जानने की विधि है? तो व्यक्तिगत भिन्नता जानने की विधि कौन सी है? परीक्षण है, अभिलेख है, व्यक्तिगत इतिहास है। राइट आंसर क्या रहेगा? उपयुक्त सभी हो जाते हैं। अगले बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तिगत भिन्नता का प्रकार है? देखो, शारीरिक भिन्नता, मानसिक भिन्नता, व्यक्तिगत भिन्नता, सारे के सारे प्रकार हमें देखने को मिल जाते हैं व्यक्ति की भिन्नता के। अगली बात करेंगे, व्यक्तिगत भेद का कारण क्या है? व्यक्तिगत भेद का कारण क्या है? वातावरण का प्रभाव, अनुवांशिक प्रभाव, वातावरण अनुवांशिक प्रभाव या फिर सामुदायिक प्रभाव। कोई समुदाय से प्रभाव पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। वातावरण का और अनुवांशिक प्रभाव पड़ेगा, तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। अगली बात करते हैं, व्यक्तिगत भिन्नता उपयोगी नहीं है। व्यक्तिगत भिन्नता उपयोगी नहीं है, किसके लिए उपयोगी नहीं है? पाठ्यक्रम के निर्माण के लिए उपयोगी है? हाँ जी, उपयोगी है। व्यक्ति में भिन्नता नहीं होगी तो कोई मेंटल एबिलिटी वाला तेज है, कोई कम बुद्धि वाला है, ज़्यादा बुद्धि वाला है, वो अच्छा इसका परीक्षण करेगा और कुछ पुस्तकों का निर्माण भी करेगा। तो पाठ्यक्रम का निर्माण में बिल्कुल है।
पाठ्य सहभागी क्रियाओं के चयन में बिल्कुल है, शिक्षण विधियों के चयन में बिल्कुल है, क्या शिक्षकों के चयन में है? बिल्कुल गलत। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगले बात करते हैं, व्यक्तिगत भिन्नता के प्रकार हैं। व्यक्तिगत भिन्नता के प्रकार कितने हैं? तो व्यक्तिगत भिन्नता के प्रकार हैं तीन। कितने? व्यक्तिक, तिक से तीन, तिक से तीन, ठीक है। अगले बात करते हैं, किस अवस्था में प्रतिक्रिया की तीव्रता बढ़ जाती है? किस अवस्था में प्रतिक्रिया की तीव्रता बढ़ जाती है? आपके अंदर जो हार्मोन्स वगैरह होते हैं, जैसे टेस्टोन, प्रोटेस्टिस हो गया है ना, और तुम्हारा एस्ट्रोजन हो गया, ये जैसे बात करते हैं रिलीज होने लगते हैं, ठीक है। तो ये किसमें होते हैं? ये होते हैं किशोर अवस्था में, जब आप लोग थोड़े से होशियार हो जाते हो, बारह वर्ष की उम्र के बाद में किशोर अवस्था आती है, उसी की बात कर रहे हैं। किस अवस्था में प्रतिक्रिया की तीव्रता बढ़ जाती है? तो किशोर अवस्था में हार्मोन्स वगैरह रिलीज होने लगते हैं। अगले बात करते हैं, व्यक्ति के विभेद का अभिप्राय है, जो अपने लैंगिक हार्मोन्स हैं वो किशोर अवस्था में रिलीज होने लगते हैं। तो व्यक्तिगत विभेद का अभिप्राय क्या होता है? तो वह होता है गुणों में अंतर होना। मैं अलग चेंज का हूँ, तुम अलग चेंज के हो, और व्यक्ति होगा वो बिल्कुल अलग स्वभाव का होगा, और व्यक्ति होगा तो वो अलग स्वभाव का होगा। हर व्यक्ति में अलग अलग विभिन्नता देखने को मिल जाती है, विभेद देखने को मिल जाते हैं व्यक्ति के अंतर्गत। तो इस प्रकार से हमारे जो हमारा यूनिट नंबर थ्री था, जो हमारा यूनिट नंबर थ्री था वो हमारा हो जाता है कंप्लीट, ठीक है, जिसमें हमने फर्स्ट यूनिट पढ़ लिया, सेकंड यूनिट पढ़ लिया और हमने ये थर्ड यूनिट पढ़ लिया। अब हम अगली वीडियो में फोर यूनिट देखेंगे, ठीक है, और ये फर्स्ट पेपर यहाँ पर अपना कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम सेकंड पेपर फाइव यूनिट से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो जो हमारी फोर यूनिट है उसमें कम से कम एट्टी फाइव क्वेश्चन प्लस हैं, तो उन क्वेश्चन में थोड़ा समय लगेगा, एक घंटे से ऊपर बन बन सकती है। तो मैं कोशिश करूँगा कि जल्दी जल्दी बन जाए, ठीक है। तो यहीं पर रहते वीडियो के लिए, वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।